फ्रेंड्स अस्सलाम वालेकुम। फ्रेंड्स अब बात यह है कि मैं रोज़ाना वीडियो अपलोड करूंगा। देखें कुछ इश्यूज़ थे, कुछ स्टूडेंट्स जस्ट दो स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि सर वीडियो अपलोड ना करें क्योंकि हम पेड हैं और वो फ्री वाले हैं। तो देखें मैंने उनको पहले भी समझाया था लेकिन वो नहीं मान रहे थे। तो आपने कमेंट्स बैड कमेंट्स थोड़े किए हैं, तो मैंने कहा कि अगर आपको पेमेंट रिटर्न करनी पड़े तो मैं कर दूंगा, मगर मैं वीडियोस अपलोड करूंगा। देखिए मेरा मकसद ही था, अभी entry test तो अभी हुई है, मैंने पेड क्लासेस अभी अपलोड किए हैं, पहले तो मैं फ्री में भी कर रहा था ना। तो देखिए मैं आपको ही पढ़ाना चाहता हूँ, मेरा मकसद ही है नॉलेज को स्प्रेड करना, जितना मुझे आता है मैं आपको सिखाऊंगा। तो देखिए अब कंडीशन ये है कि आपको वीडियोस पूरे देखने होंगे, ऑनलाइन देखने होंगे, डाउनलोड नहीं करने होंगे, ऑनलाइन देखने होंगे, और मैं आपको सारी प्रिपरेशन करवाऊंगा और सारे वीडियोस के लेक्चर यहाँ पर अपलोड करूँगा। अब शर्त ये है कि आपको अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर करना होगा और वीडियो को पूरा देखना होगा, अच्छा सा कमेंट करना होगा और वीडियो को लाइक करना होगा। अब देखें मैं अपना काम करूंगा, आप अपना काम करेंगे। आपका काम क्या है? वीडियो को लाइक करना, अच्छा सा कमेंट करना और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। और मेरा काम क्या है? आपकी प्रिपरेशन करवाना। तो चलें आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखें फर्स्ट क्वेश्चन है Zubair, Kashif and Ejaz started a business. इन्होंने बिजनेस स्टार्ट किया और इनका जो बिजनेस प्लान था वो था टू परसेंट प्रॉफिट जो होगा वो जुबैर को देंगे एंड थ्री परसेंट काशिफ को देंगे, फोर जो रेशो होगा वो हम एजाज को देंगे। यानी कि इन्होंने रेशोज में प्रॉफिट को पहले ही डिवाइड कर दिया था। अभी तक इन्होंने जैसे ही यानी कि बिजनेस स्टार्ट किया, इन्होंने बोला कि दो परसेंट रेशो जो होगा, दो रेशो वो हम जुबैर को देंगे, थ्री काशिफ को देंगे, फोर एजाज को देंगे। तो देखें यहाँ पर मैंने लिख दिए हैं। और देखें अब देखें if Kashif share of profit is four hundred fifty rupees, यानी कि अगर काशिफ का काशिफ का क्या है वो रेशो थ्री परसेंट, ठीक है, थ्री रेशो है, थ्री रेशो पे उसको प्रॉफिट हो रहा है फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का। तो what is the Zubair share, तो जुबैर का शेयर कितना होगा? देखें मैं आपको बता देता हूँ, पहले ये समझ लें, जुबैर का टू रेशो है, काशिफ का थ्री रेशो एंड एजाज का फोर रेशो। तो देखें सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको एक रेशो की वैल्यू निकालनी होगी कि अगर दो रेशो पे तीन रेशो पे ये बन रही है रकम तो एक रेशो पे क्या बनेगी। तो इसके लिए आपको डिवाइड करना पड़ेगा, किसको, फोर हंड्रेड फिफ्टी को थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा, तो रकम बनेगी वन हंड्रेड फिफ्टी। तो यानी कि वन हंड्रेड फिफ्टी एक रेशो की वैल्यू है, तो तीन रेशो की तीन रेशो की वैल्यू यही बनेगी। तो काशिफ का शेयर इन्होंने ऑलरेडी बता दिया है। तो अब हमें किसका निकालना है, जुबैर का। तो जुबैर का रेशो क्या है, टू है, तो टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड फिफ्टी से। वन हंड्रेड फिफ्टी है ए का रेशो, तो दो का करेंगे तो तीन सौ आएगा। तो यानी कि इसका आंसर जो है क्वेश्चन का, इस इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो है तीन सौ। ओके, अब मैं एक्स्ट्रा भी आपको बता देता हूँ। तो एजाज का शेयर क्या बनेगा? एजाज का रेशो जो है वो फोर, फोर को हम मल्टीप्लाई करेंगे वन हंड्रेड फिफ्टी से तो क्या बनेगा? सिक्स हंड्रेड। तो यानी कि एजाज का जो प्रॉफिट होगा वो सिक्स हंड्रेड होगा। गॉट इट? फिर से मैं आपको समझा देता हूँ कि जुबैर, काशिफ एंड एजाज ने एक बिजनेस स्टार्ट किया और उनका जो उनका जो प्लानिंग था वो था दो रेशो हम जुबैर को देंगे, थ्री रेशो हम काशिफ को देंगे, फोर रेशो हम एजाज को देंगे। तो अगर उसी हिसाब से काशिफ को प्रॉफिट हो रहा है तीन रेशो पे वन फोर हंड्रेड फिफ्टी का, तो जुबैर का जो शेयर होगा, जुबैर का पहले आपको ये होना चाहिए, याद होना चाहिए कि दो रेशो है, तो जुबैर का कितना परसेंट, कितना प्रॉफिट मिलेगा इसी सेम रूल के हिसाब से, इसी सेम इसी सेम प्लान की प्लान के थ्रू। तो देखें, तो पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर देखें काशिफ का बताया तो काशिफ का रेशो तीन है, तीन को हम इसको हम डिवाइड करेंगे, पहले एक का निकालेंगे, एक का निकलता है डेढ़ सौ, यानी एक रेशो का निकलता है डेढ़ सौ, तो तीन दो का कितना निकलेगा तीन सौ, तो तीन सौ जुबैर का शेयर है एंड डेढ़ सौ को हम मल्टीप्लाई करेंगे चार से तो बनेगा छः सौ, यानी कि छः सौ जो है वो एजाज का है। गॉट इट? अगर समझ में आ गया तो कमेंट में ज़रूर बताना। एंड इसके बाद एंड इसके बाद क्वेश्चन है एंड इसके बाद क्वेश्चन है Sindh University में जो अक्सर आता रहता है और आपको याद भी करना चाहिए और ये इंटरव्यू में भी पूछा जाता है, कौन सा है कि 150 का 20 परसेंट क्या होगा। तो देखें ये entry test में भी पूछा जाता है, इंटरव्यू में भी पूछा जाता है, तो आपको बताना पड़ेगा कि क्या रेशो होता है। तो देखें इसके लिए मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ जिसके थ्रू आप इजीली इसे अंडरस्टैंडिंग इसकी अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। अगर ये आपको समझ में बात आ गई तो आप फाइव सेकंड्स में इसका आंसर दे सकते हैं। तो कैसे मैं आपको बता देता हूँ, पहले आपको ये ज़ीरो ड्रा करने पड़ेंगे, ओके। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, टू को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फिफ्टीन से। ये तो आपने एक दूसरे से काट लिए, बाकी यहाँ पर टू और यहाँ पर फिफ्टीन, टू और फिफ्टीन को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा आंसर थर्टी। तो इसका 150 का 20% क्या बनेगा, 30। ओके, गॉट इट। फिर से सुन लें, ज़ीरो को हम काट देंगे, दोनों अगर साइड दोनों साइड अगर ज़ीरो हो तो काट देंगे, फिर जो रकम बनेगी उससे मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर आएगा वो उसका जो बोलते हैं ना परसेंटेज वो निकल आएगा। ओके, यानी कि 150 का 20% जो है वो निकल आएगा। तो ये देखें क्वेश्चन आपको कहाँ कहाँ काम आ सकते हैं। देखें अगर आप कहीं शॉप पे जाएं कोई चीज़ ख़रीदने, तो अगर आपको शॉपकीपर बोले कि ये 150 की है चीज़ और आप बोलें कि हमें डिस्काउंट कितना देंगे, वो बोले कि मैं 20% दूंगा, तो आप कैसे डिस्काउंट मालूम कर सकते हैं? तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। कैसे? पहले ज़ीरो को काटेंगे, फिर जो बनेंगे उसको मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर आएगा वो आपको डिस्काउंट या जो भी चीज़ होगी वो आपकी ज़ाहिर हो जाएगी। और उसके बाद सेम रूल यहाँ पर आपको समझना है, यहाँ पर भी ज़ीरो को माइनस करेंगे, बाकी की रकम को मल्टीप्लाई करेंगे, जो आंसर आएगा वो आपका आंसर ही होगा, करेक्ट आंसर होगा। ऐसे यहाँ पर भी करना है। देखें बहुत ही आसान है, जस्ट ज़ीरो को काट दें, फिर आप इस दोनों को मल्टीप्लाई करें, जो आंसर आएगा वो राइट आंसर होगा। ओके, गॉट इट। फिर से देख लें, पहले आप ज़ीरो को काट देंगे सबके, ओके, फिर आप जो रकम बने उसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। गॉट इट। तो आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं। तो देखें अब ये क्वेश्चन है, इफ अगर a plus b is equal to 4, okay, and b plus b minus 1 is equal to a minus b is equal to 2, then find the value of a। तो वैल्यू ए की वैल्यू क्या होगी? देखें यहाँ पर आपको सिंपल I Q use करना है। अगर आपने I Q सही यूज़ किया तो आपका आंसर सही आ सकता है। तो कैसे, मैं आपको समझा देता हूँ। देखें यहाँ पर हम 3 लेट सपोज रख लेते हैं, और तो बी की वैल्यू क्या होगी ये आपको भी पता होना चाहिए। क्यों? अगर ए की वैल्यू 3 रखते हैं तो प्लस क्या करें जो 4 हो, एक प्लस करेंगे तो 4 हो जाएंगे। तो यानी कि ए की वैल्यू 3 है, बी की वैल्यू 1 है। तो यहाँ पर भी हम 3 लेट सपोज रखते हैं ए की वैल्यू, एंड यहाँ भी 3 रखते हैं वैल्यू, एंड बी की वैल्यू 1 रखते हैं, तो आंसर सही आया। तो यानी कि ए की वैल्यू क्या होगी, 3 होगी। गॉट इट। तो ये सारे आंसर्स आते हैं। देखें मैथमेटिक्स इतनी हार्ड नहीं होती जितनी आप समझते हैं। तो अगर आपको मैथमेटिक्स की अच्छी प्रिपरेशन करनी है तो आपके माइंड में सबसे पहले आपको ये डालना है कि मैथमेटिक्स इजी है, और जस्ट आपको मेरे चैनल पे कनेक्टेड रहना है, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियोस शेयर करनी है, लाइक करना है, सब्सक्राइब चैनल को करना है एंड अच्छा सा कमेंट करना है। मैं आपकी प्रिपरेशन करवा दूंगा। गॉट इट।
कोई भी बात आपको पूछनी हो तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट करें, मैं आपको बता दूंगा। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखें ये क्वेश्चन अक्सर आता है, अक्सर आता है और सारे स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर क्या करना है इसमें। देखें ये इतना हार्ड नहीं है क्वेश्चन जितना आप समझते हैं। मैं अक्सर कहता हूँ कोई चीज़ हार्ड नहीं होती। तो देखें यहाँ पर क्या है, मैं आपको समझाने के लिए कुछ अपने वर्ड्स यूज़ कर रहा हूँ, ओके, मगर ऐसा मैथमेटिक्स में नहीं होता, लेकिन मैं कर रहा हूँ आपको जस्ट आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करवाने के लिए। देखें यहाँ पर जो अल्फ़ाबेट्स हैं ये बोलेंगे नहीं आप, मगर मैं आपको जस्ट कॉन्सेप्ट क्लियर करवाने के लिए बोल रहा हूँ। जो अल्फ़ाबेट्स के लेटर्स हैं जैसे एक्स वाई जेड, ठीक है, इनकी मदद से आप इनकी मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, डिवाइड या कुछ भी करेंगे, अर्थमेटिक का कोई भी रूल अप्लाई करेंगे तो इसकी मदद से करेंगे। तो देखें यहाँ पर एक्स, एक्स यहाँ पर तीन है और यहाँ पर फोर है, यहाँ पर प्लस के फोर है, यहाँ पर माइनस के फोर है। तो क्या करना है, इन दोनों को आपस में जो भी करना है वो करना है। तो देखें ये प्लस के तो ये माइनस के हैं, और अब क्या करना है, फोर प्लस के माइनस के थ्री, तो अब क्या बचेगा, एक्स खाली वन एक्स बचेगा, वन हम नहीं लिखते, क्यों नहीं लिखते, ये मैथ का रूल है। तो देखें यहाँ पर एक्स, तो इसके बाद ये सेवन एक्स सेवन वाई और यहाँ पर फाइव वाई, तो दोनों प्लस करेंगे क्योंकि ये भी प्लस का है ये भी प्लस का है, तो क्या बनेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या वाई, ओके। एंड इसके बाद अब हम जेड वाली वैल्यू को पुट करेंगे एक दूसरे से, तो ये प्लस, ये भी, ये प्लस का है ये माइनस का है, तो एक दूसरे से हम, तो देखें यहाँ पर ये प्लस का ये माइनस का, तो प्लस में माइनस गए सात तो तीन आएगा, थ्री जेड इसका करेक्ट आंसर है। गॉट it. देखें क्या आंसर है, एक्स प्लस ये मल्टी प्लस किया Z Y plus three Z, okay. Hand writing कर रहा हूँ इसलिए सही से समझ में नहीं आ रहा, मैं फिर से आपको बता दूँ। पहले आपको क्या करना है, एक्स वाली रकम को प्लस करना है, फिर वाई वाली को, फिर जेड वाली को। गॉट it. ये क्वेश्चंस आते रहते हैं तो नोट कर लें आप। एंड इसके बाद मैं आपको बता दूं कि फ्रैक्शन वाले क्वेश्चंस आते हैं, जैसे ये मैंने लिखा है। तो देखें अगर फ्रैक्शन वाले आपको क्वेश्चन समझ में आ गए तो आप बोलेंगे कि सर दुआ करें इस साल पांच क्वेश्चन फ्रैक्शन के आ जाएं। क्यों आ जाएं? क्योंकि बहुत ही ईजी होते हैं। अगर आपने ये क्वेश्चन फोकस दिया इस क्वेश्चन पे तो आप कर सकते हैं और आपके लिए बहुत ही यूजफुल क्वेश्चन होने वाला है। तो देखें फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं ये मैं आपको समझा देता हूँ। देखें फ्रैक्शन मीन्स डिवीजन होती है। देखें फ्रैक्शन हम ऐसे निकालते हैं, कोई भी चीज़ है, ये जैसे क्वेश्चन है, देखें जैसे ये क्वेश्चन है तो देखें फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं, मैं आपको समझा देता हूँ। तो देखें फ्रैक्शन में हकीकत में आपको डिवाइड करना पड़ता है। तो देखें ये क्वेश्चन इस तरह है, 49 डिवाइड बाय 5, ये इस तरह है। तो फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं मैं आपको समझा देता हूँ। फ्रैक्शन देखें यहाँ पर डिवाइड है तो डिवाइड आपको करना पड़ेगा। तो डिवाइड कैसे करते हैं मैं आपको समझा देता हूँ। ये फाइव, फाइव को डिवाइड करेंगे, यहाँ से हम लिखेंगे और देखें फाइव का, फाइव को फाइव से हम फोर्टी नाइन को करेंगे तो यहाँ पर आएगा फोर्टी फाइव और नाइन रिमेनिंग फोर। तो यहाँ पर नोट करें एक बात, रिमेनिंग कितने, फोर रिमेनिंग है। डिवाइड किससे किया है, फाइव से किया है और कितनी बार किया है, नाइन बार। तो ये आपको नोट करनी पड़ेगी। जो रिमेनिंग है वो फोर है, किससे डिवाइड किया, फाइव से, और कितनी मर्तबा किया, नाइन मर्तबा। तो जितनी मर्तबा आपने किया डिवाइड वो यहाँ पर लिखेंगे, जो रिमेनिंग होगा वो यहाँ पर लिखेंगे और जिससे डिवाइड किया वो यहाँ पर लिखेंगे। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो भाई देखें इजी है या नहीं। तो गाइस आप खुद ही बताएं इजी है या नहीं। फिर से समझ लें, कोई भी चीज़ जब आप किसी, अ, किसी भी रकम का आप फ्रैक्शन किसी भी चीज़ का निकालेंगे तो देखें आप उसको डिवाइड करेंगे, जो रिमेनिंग चीज़ होगी यहाँ पर फोर्थ रिमेनिंग, ओके, और जिससे डिवाइड करेंगे वो यहाँ पर जितनी मर्तबा डिवाइड किया वो यहाँ पर लिखेंगे, ओके, आपको समझ में आ जाएगा। पहले आपको क्या करना है, ऐसे करना है, जितना रिमेनिंग है वो ऊपर लिखना है, जितना भी, ठीक है, जितनी मर्तबा आपने डिवाइड किया वो यहाँ पर लिखना है और जिससे डिवाइड किया वो यहाँ पर लिखना है, तो आपकी फ्रैक्शन निकल जाएगी। तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिनको आप फ्रैक्शन ऐसे निकाल सकते हैं, तो बहुत ही इजी क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर आपकी इसकी प्रैक्टिस करते हैं ना तो आपके एक क्वेश्चन आपका entry test का पक्का सोल्व हो जाएगा। और मैं एग्जैक्ट तो नहीं बोल सकता कि यही आएंगे क्वेश्चन, मगर अगर ये क्वेश्चन आ गए ना तो आप इजीली कर सकेंगे। Got it? तो मैं आपको दूसरा क्वेश्चन करवाता हूँ। देखें दूसरा क्वेश्चन है कि, एक मिनट, दूसरा question which of the following is perfect square. इसमें इनमें से परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है? तो वो स्क्वायर किससे बोलते हैं पता है आपको? देखें जैसे दो का स्क्वायर चार बनता है, यानी कि जिसका स्क्वायर निकालेंगे उसको उससे मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे मैं let suppose five का स्क्वायर निकाल दें तो फाइव का स्क्वायर निकालने के लिए फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका स्क्वायर निकल गया। Okay, got it. अब देखें ये बोल रहा है ये जो है इनमें से परफेक्ट स्क्वायर कौन सा है। तो देखें दो को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार आएगा, तीन को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ आएगा, चार को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन आएगा। तो ये चार का तो नहीं है, यानी कि ये किसी का भी नहीं है। एंड इसी के बाद ये दो के दो चार और तीन का तीन नौ, और चार का चार सिक्सटीन एंड फाइव का फाइव ट्वेंटी फाइव एंड सिक्स का सिक्स थर्टी सिक्स एंड सेवन का सेवन फोर्टी नाइन। मगर ये तो नहीं आएगा, यानी कि ये दोनों नहीं आएंगे, यानी कि ये भी आंसर गलत है। तो ये सही है। ये किसका है स्क्वायर? परफेक्ट स्क्वायर सेवन का। सेवन को सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? यही तो आएगा, तो इसलिए तो ये सेवन का स्क्वायर है। Got it? कोई बात समझ में नहीं आई तो आप पूछें, मैं आपको बता दूंगा। फिर से मैं थोड़ा रिपीट कर देता हूँ, इसके बाद हम दूसरे क्वेश्चन करते हैं। तो देखें यहाँ पर हमने जो रेशो है, रेशो में प्रॉफिट हो तो वो हम निकालेंगे, उसकी वैल्यू निकालेंगे। तो पहले हम उनके जो रेशोज हैं वो लिखेंगे, उसके बाद एक रेशो की हम वैल्यू निकालेंगे एंड उसके बाद जितना रेशो किसी का है उस रेशो को उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। एंड इसके बाद ये यहाँ पर आपको ट्रिक मैंने बता दी कि जो ये ज़ीरो है उसको आप हटा दें, फिर आप मल्टीप्लाई करें, आपका आंसर आ जाएगा। देखें देखें तो ये देखें इजी बिल्कुल हो गया। तो ये इंटरव्यू में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसकी प्रैक्टिस कर लें, मे बी ये भी क्वेश्चन आ जाए। एंड इसके बाद जस्ट सिंपल आईक्यू यूज़ करना होता है आपको। यहाँ पर मैंने आपको बताया ना, जस्ट सिंपल, यहाँ पर ए की वैल्यू थ्री है, कैसे आई? देखिए अगर यहाँ पर हम थ्री रखते हैं और बी की वैल्यू एक रखते हैं तो प्लस करेंगे तो चार आएगा। इसी तरह यहाँ पर जो वैल्यू है ए की वो थ्री है। एंड इसके बाद फाइंड the sum of, ये हमने बोला कि पहले आपको अल्फ़ाबेट जो जिस तरह एक्स को एक्स से प्लस करेंगे, सेवन को सेवन से, सेवन को सेवन को नहीं, वाई को वाई से, यानी कि वाई यहाँ पर आएगा, जेड को जेड से, तो आपका आंसर सही आएगा। एंड इसके बाद हमने पढ़ा अभी अभी कि फ्रैक्शन कैसे निकालते हैं। फ्रैक्शन में हम डिवाइड करते हैं, जो चीज़ जितनी मरतबा डिवाइड करती है वो यहाँ पर लिखते हैं, कोई भी चीज़, लेट सपोज कोई भी चीज़, और जितनी मरतबा जिस नंबर से करते हैं वो यहाँ पर लिखते हैं, और जितनी बाकी रिमेनिंग रहते हैं वो ऊपर लिखते हैं। Got it? And उसके बाद हमने स्क्वायर निकाला, ये बहुत ईजी है। और इसके बाद मैं आपको बता दूं कि कोविड नाइन्टीन जो है, कोविड नाइन्टीन एक ट्रेडिंग टॉपिक है। अगर इसकी आप प्रैक्टिस कर लें तो आपके तकरीबन तीन चार क्वेश्चन पक्के आएंगे entry test में। अगर entry test होती है और entry test में ये क्वेश्चन आते हैं तो ये क्वेश्चन मैं आपको जो दे रहा हूँ वो याद कर लें, मे बी इनमें से आ जाए। और अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन क्लास होगा उसमें भी हम कोविड के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कुछ इसमें कर लेते हैं, रिमेनिंग जो होंगे वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो इस वीडियो में फर्स्ट क्वेश्चन है कि first case of corona virus identified in China in which month.
ये बोल रहा है कि फर्स्ट केस चाइना में ही हुआ था, मगर कौन से मंथ में हुआ था, कब हुआ था? तो ये हुआ था दिसंबर nine twenty nineteen, two thousand nineteen. और एक बात मैं आपको बता दूं कि कोविड का फुल फॉर्म क्या है, मैं आपको बता देता हूँ। Covid corona virus, corona virus disease two thousand, ये नाइनटीन इसलिए रखा क्योंकि ये टू थाउजेंड नाइनटीन में आई थी, नाइनटीन की लास्ट में आई थी, इसलिए इन्होंने नाम ही नाइनटीन रख दिया। ओके, गॉट इट। ओके, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। <clears throat> ये है कि where was the first case of corona virus disease outside of China. इस क्वेश्चन में ये है कि सबसे पहले तो चाइना में हुआ था, ये आपको पता है। उसके बाद कौन सी कंट्री थी जिसमें कोविड नाइन्टीन हुआ, यानी कि चाइना के बाद दूसरी कौन सी कंट्री थी जिसमें सबसे पहले वायरस हुआ, लेकिन चाइना के बाद, यानी कि सेकंड कंट्री जिसमें हुआ कोविड नाइन्टीन का केस। तो देखें वो थी थाईलैंड। थाईलैंड वो कंट्री थी है जिसमें कोविड नाइन्टीन का केस हुआ आफ्टर चाइना। चाइना के बाद सबसे पहले थाईलैंड में कोविड नाइन्टीन के केसेस होना शुरू हुए। एंड इसके बाद ये पेंडेमिक आपको भी पता है कि ग्लोबल डिजीज़ बन गई है हर एक कंट्री में, और हमारी कंट्री में भी हुई। हमारी कंट्री में कब हुई और फर्स्ट केस कब हुआ, फर्स्ट डेथ कब हुई और कितने केसेस हुए, वो सारे के हम जो क्वेश्चन हैं इसी लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। बाकी जो रिमेनिंग होंगे वो नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में हम कवर कर लेंगे। तो देखें, which of the following disease are related to corona virus, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। तो आपने न्यूज़ पेपर्स भी रीड आउट किए होंगे, रीड किए होंगे और बाकी सोर्सेस भी रीड किए होंगे, उनमें आपको देखने को मिला होगा कि एम ई आर एस और सार्स एस आर एस दोनों कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड डिजीज़ है। ओके, जो इनमें वायरस है वो रिलेटेड है, इन्फेक्शन डिजीज़ है। ये जो डिजीज़ है इन्फेक्शन फैलाती है, जो इन्फेक्शन डिजीज़ फैलाती है वो तेज़ी से स्प्रेड होती है। स्प्रेड यानी कि एक दूसरे तक, यानी कि एक से दूसरे में मुंतकिल जल्दी होती है जो इन्फेक्शन वाली डिजीज़ होती है। ओके, एंड इसके बाद है symptoms of the novel corona virus. Okay, अब देखें इसमें फीवर भी होता है, सबको पता है, कफ भी होती है, ये भी हमने पढ़ा है, and shortness of the breath यानी कि सांस लेने में तकलीफ़ भी होती है। कब? जब कोरोना वायरस के सिम्टम्स आमे होते हैं। तो यानी कि ये जो तीनों हैं ऑल ऑफ the above, यानी कि जो ऊपर दिए हुए हैं वो तीनों कोविड नाइन्टीन के केस, कोविड नाइन्टीन के सिम्टम्स हैं। ओके, यानी कि सिम्बल्स हैं, इनसे ही हमें पता चलता है कि हाँ भाई इस बंदे को कोविड नाइन्टीन हो गया। तो देखें फीवर हो नॉर्मल तो लाजमी नहीं कोविड नाइन्टीन ही हो, ऐसा नहीं आप अपने फ्रेंड का केयर करना ही छोड़ दें। और उसके बाद है the first case of novel corona virus was identified in, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। कहाँ पर हुआ था फर्स्ट केस? चाइना में। चाइना में कौन सी सिटी में? वुहान में। ओ भाई, तो ये हुबेई क्या है तो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कराची सिंध, ठीक है, कराची सिंध हो गया, तो सिंध क्या है? प्रोविंस है, और कराची उसका सिटी है। इसी तरह जो वुहान है वो हुबेई का सिटी है, और ये दोनों चाइना में है। ओके, ये सिटी है, ये प्रोविंस है। Got it? ओके, अब क्वेश्चन है कि कोरोना वायरस पहले कहाँ हुआ था? वुहान में, हुबेई सूबे में और चाइना में हुआ था। ये आप छोटी छोटी बातें याद कर लें। और मैं आपको बता दूं कि वुहान का जो हुबेई का जो कैपिटल है वो वुहान ही है। Got it? ओके, अब हम नेक्स्ट की तरफ आते हैं। Virology is the study of, यानी कि वायरोलॉजी किसकी स्टडी है? वायरस की। तो ये क्वेश्चन दो तरह से आ सकता है। The study of virus is called virology, virology is the study of virus. Okay, got it. Okay okay, इसके बाद है first case of corona virus registered in Pakistan on, यानी कि जो फर्स्ट केस हुआ था कोविड नाइन्टीन का वो पाकिस्तान में कब रजिस्टर हुआ? तो मैं आपको बताता चलूँ कि वो हुआ था, ओके, वो हुआ था 26 फरवरी 2020। कोविड नाइन्टीन का पाकिस्तान में जो फर्स्ट केस रजिस्टर हुआ था वो हुआ था 26 फरवरी 2020। ये भी याद कर लें क्योंकि ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, इसके बाद है first death case of corona virus recorded in Pakistan on, यानी कि पाकिस्तान में जो डेथ हुई थी कोविड नाइन्टीन के मरीज़ की, पेशेंट की, वो कब हुई थी? वो यहाँ पर आपको बता दिया है कि 18 मार्च 2020, ट्वेंटी, 18 मार्च 2020 में पाकिस्तान में फर्स्ट जो पेशेंट था कोविड नाइन्टीन का उसकी डेथ हो गई थी। ओके, इसको थोड़ा समराइज़ कर लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। देखें, corona first COVID nineteen stand for corona virus disease. Okay, कब हुआ, हुआ था फर्स्ट केस? दिसंबर 2019 में। और कोरोना वायरस जो चाइना के बाद कौन सी सिटी में, अ, कौन सी कंट्री में हुआ था? थाईलैंड में होता। थाईलैंड का कैपिटल क्या है? इसके लिए मैंने वीडियोस बना दिए, वहाँ पर जाकर चेक करें। ओके, प्लेलिस्ट जाकर चेक करें, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे वीडियोस कैपिटल्स वाले। Which of the following disease are related to corona virus? Both A and B. कौन सी? SARS and MERS.
ओके, इसके बाद सिम्टम्स, ये फीवर भी है, कफ भी है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, ये तीनों इसके सिम्टम्स हैं। एंड इसके बाद the first case of novel corona virus was identified in, कहाँ पर हुआ था? चाइना में हुआ था। कौन सी सिटी में हुआ था? वुहान में। कौन सी प्रोविंस में हुआ था? वुबाई में। तीनों याद करने आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। एंड इसके बाद वायरस, जो वायरसेस की स्टडी है उसे क्या बोलते हैं? वायरोलॉजी। वायरोलॉजी किसकी स्टडी है? वायरसेस की। तो याद हो गए हैं आपको सब। तो ओके, अब है first case of corona virus registered in Pakistan. Pakistan में फर्स्ट केस कोविड नाइन्टीन का कब रजिस्टर हुआ था? 26 February 2020। Got it? Okay. And इसके बाद first death of corona virus recorded in 18 March 2020। Okay, अब देखें, अब मैं आपको बता दूं कि देखें, मैं खुद अपने चैनल को प्रमोट करना चाहता हूं। हर एक यूट्यूबर यही चाहता है कि वो भी अपने चैनल में अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर गेन करे। और मेरा दो मकसद है, एक तो स्प्रेड नॉलेज करना, दूसरा हमारे चैनल को प्रमोट करें। देखें, ये मेरा चैनल नहीं है, आप सबका चैनल है। जो भी यहाँ पर कुछ, जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर सीख रहे हैं उन सब का चैनल है। तो आप पे अब फ़र्ज़ ये है कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, वीडियो को शेयर करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखें, मैं आपको रेगुलरली वीडियो अपलोड कर दूंगा आपके लिए। ओके, आप देखें, ये जस्ट जो अभी हुआ था इशू, वो इसलिए हुआ था कि दो तीन स्टूडेंट थे, वो बोल रहे थे कि सर हमने तो पेमेंट की है। देखिए, मैं ये नहीं कह रहा था कि आप मुझे पेमेंट करें, वो मेरा मकसद नहीं था। मेरा मकसद ये था कि मैंने आपको देखें उस वीडियो में बताया भी था कि मैं सारे वीडियोस रिकॉर्ड करूंगा और जल्दी अपलोड कर दूंगा। मैंने ये नहीं कहा था कि मैं वीडियोस अपलोड नहीं करूंगा। अगर आपके पास वो वीडियो है, जाकर चेक कर लें कि मैंने वहाँ पर ये बोला था कि डियर स्टूडेंट्स, मैं जल्दी वीडियोस अपलोड कर दूंगा, मगर अभी इशू है कि स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि सर अभी ना करें, तो इसलिए मैंने नहीं किया। ओके, अब देखें, उनको भी आप बैड कमेंट में शो ना करें, जो हुआ वो अच्छे के लिए हुआ। अब मैं आपको रेगुलरली वीडियोस अपलोड करूंगा। अब आपका फ़र्ज़ क्या है, वीडियोस को पूरा देखें, लाइक करें, शेयर करें, ये सारा कुछ आप करें। जो मेरा काम है वो मैं करूंगा, जो आपका काम होगा वो आप करेंगे। वीडियोस को पूरा वॉच करेंगे और कोई पॉजिटिव कमेंट करेंगे, और जो जो भी हुआ इशू उसे भूल जाएं। ये आपका चैनल है, आप अपना ही चैनल समझें। यहाँ पर हम entry test के बाद भी स्टडी करेंगे, और entry test तो अभी अनाउंस की, इससे पहले भी हम स्टडी कर रहे थे इस चैनल पे और करते रहेंगे इंशाल्लाह, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा फेमस करेंगे। देखिए, ये आपका चैनल है। देखिए, आपने जैसे ही थोड़ा वॉइस निकाला और मैंने उन स्टूडेंट से बात की तो उन्होंने बोला कि सर आपकी मर्ज़ी। अब देखिए मैं रेगुलर बेसिस पे वीडियो अपलोड करूँगा। अब जो मेरा काम होगा मैं करूँगा, जो आपका काम है वो आप करेंगे। तो देखें मैंने अपना काम अभी कर दिया, देखते हैं आप अपना काम कितना करते हैं, देखते हैं आप अपना ये वीडियो कितना शेयर करते हैं, क्योंकि शेयर करना तो आपका काम है। देखते हैं इस वीडियो पे लाइक कितने आते हैं, देखते हैं मैं इस वीडियो पे आपके लाइक्स और वॉच टाइम और सब्सक्राइबर्स ये सारे चेक करूँगा, देखते हैं कितना आप करते हैं। मैंने तो काम कर दिया अपना, आप कितना करते हैं, लेट्स सी। और नेक्स्ट वीडियो मैं कल अपलोड कर दूंगा जिसमें पूरी नरेशन को मैंने एक्सप्लेन में करूँगा और वीडियोस अब सारी जो भी होगी क्लासेस की वो फुल अपलोड करूँगा। लेकिन शर्त ये कि आपको देखना है, बार बार मैं कह रहा हूँ इस बात को।